हेलो फ्रेंड आल्टिमेट डॉट में आपका स्वागत है आज बहुरी आसान और यूसफुल ट्रीक अपको सिखाएंगे वह है हाउ टू हाइट यूर वाइफाई नेम आपका वाइफाई का जो नेम होता है उससे बंदा हम या मेरा फ्रेंड जो बगल में रहता है वह कनेक्ट होता है ठीक है या आप भी आपका फोन कनेक्ट करते हैं आपका वाइफाई नेम से जाके उधर पासवाट डालए तो वह नेम हम हाटा दे तो कैसे होता है कोई बंदा कनेक्ट भी नहीं कर पाएगा ठीक है बहुत ही ईज़िए लेकिन यूसफुल बहुत है तो फिर आपको पहले जाना है आपका राउटर का जो डिफल्ट आईपी है अपको इदर जाना है तो आपको दिखा रहा हूँ पहले मैंने मोबाइल पर कनेक्ट करके रखा हुआ है इस डिफल्ट मेरा मोबाइल का स्कीन है तो दिखाएंगे आपको अएस जो वाइफी मेरा कनेक्ट है तो ये वाइफी मेरा शो देकिए शोड़क सो हो रहा है ठीक है तो मैं कैसे इसको जो नेम हो रहा है ना उस नेम को हम हाइट कर से करें वह चीज आपको दिखाएंगे ठीक है चलो स्टार्ट करते हैं पहले तो यह आप हम थोड़ा मिनिमाइस करके रख लिए पहले आपको जाना है वाइलेस में बहुत ही इसी है लेकिन बहुत बंदा जो नहीं है वाइफाई यूज कर रहा है उसको पता नहीं टो मतलब उसको आइप अड्रेस ब्लॉक करना नहीं आता है कैसे आइप अड्रेस किस पे ज्यादा मंदलब स्पीड लिमिन नहीं लगा सकता है तो उस पीड लिमिट का भी जो वीडियो हम मने मनलब हम बना हुआ हुआ है उसको हम मेरा चैलेंड पर डाला हुआ है वह भी आप वह आपको visible करने से मेरा जो Wi-Fi link मेरा जो Wi-Fi का जो name सो हो रहा था वो name नहीं आएगा ठीक है तो आपको क्या करना है आपको wireless में जाना है फिस settings and un-tick SSID in broadcast and then save click here and reboot now just hold a few minutes इसका बात मैं आपको आपको करूंगा देखिए मेरा फोन अल्रेडी ब्लैंग हो चुका है क्योंकि मेरा Wi-Fi जो फोन में आ रहा था अभी नहीं इसलिए मेरा फोन अभी ब्लैंग हो गया तो आपको दिखा नहीं सकता लेकिन आप एक बड़ ट्राइब करके देख लीजिएगा जो दो इसलिए Wi-Fi का जो नेम होता है तो Wi-Fi में आने जो पहले आपको दिखाया था तो अभी अभी वां नहीं हो रहा है तो हम फिट से आपको दिखाएंगे एनेवेल करके तुरंद मेरा फोन मेर्में सो हो जाएगा ठिक है फिर एनेवल किया, फिर क्लिक किया, फिर रिपोट किया, then okay, just hold, हम इसको मेनु में करते रहा है, तो बहुत ही आसन ट्री होता है, तो एक मिनीर हांडेड़ परसन कम्प्रीट वहने से आपको दिखाएंगे, ग्राफोन बाई डिफल्ट कनेक्ट हो जाएगा, तो जो वाई-फाई का जो सिग्नल होता है, जहीं से हम लोग कनेक्ट करते हैं, तो वही चीच पुरा हाइड हो जाएगा, लेकिन आपका PC में वाई-फाई रहेगा, लेकिन आपका जो वाई-लेस सिस्टेम होता है, वह पुरा हाई हाई हो जाएगा, तिक है, SSID जो होता है, उसको आंटिक करने से हो हो जाता है, तिक है, चलो, एतो हो गया, अब हम देखत छाए रहा है, मेरा अवी आपका hed रहेगा, तो होता है, तो होता है national need and the इस आप नाव देखे है मेरा जो आई कुसी सोभ रहा है सरी आई पी नहीं हो रहा था पुरा एड चीज जो वाई-फॉय का जो एड चीज होता है यह चीज पुरा महनली जो आपका वाई-फॉय आफ हो गया तो जैसे दिखता है ठीक है आइसी स्वह होगा ठीक है देख पार है आप लोग तो बहुत ही इजी है लेकिन बहुत यूस्पुल है तो आप भी एक बड़ ट्राइब करके देख किएगा अच्छा लाएगा और लाइक कॉमेंट एंड सेयर करना मत भूलिएगा एंड ऐसी नया नया वीडियो अपडेट आपको मिलतर है इसलिए आप मेरा चैलेंड को सब्सक्राइब करना मत फूलिएगा